फरीदाबाद पुलिस ने पाँच रुपए के नकली सिक्के बनाकर बाजार में उतारने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है। फरीदाबाद पुलिस ने एक महिला सहित गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया है। इनके पास से ढाई लाख रुपए की कीमत के नकली सिक्के बरामद किए गए हैं। मामले का खुलासा करते हुए फरीदाबाद पुलिस कमिश्नर संजय कुमार ने कहा कि थाना सूरजकुंड पुलिस ने नाका लगाकर उक्त गिरोह को गिरफ्तार किया है। पुलिस कमिश्नर ने कहा कि ये सिक्के ज़्यादातर टोल बैरियर और बाजारों में सप्लाई किए जाते हैं। नकली सिक्के बनाने का कारखाना हरियाणा के बहादुरगढ़ में लगाया हुआ है। यह गोरखधंधा पिछले तीन महीने से चल रहा था, जिसमें करीब मार्केट में तीन करोड़ रुपए के सिक्के उतारे जा चुके हैं। फरीदाबाद और बहादुरगढ़ पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। पकड़े गए इन लोगों से पूछताछ के आधार पर आगे की जांच की जाएगी। साथ ही जो और लोग इस गोरखधंधे से जुड़े हुए हैं उनको भी जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
फिर मुझे पहले पता नहीं था, बाद में जब पता चला तो टाइम हो चुका था।
कितने अब तक सिक्के बना चुके हैं और कितना सर्कुलर हो चुका है, कितने लाखों का धंधा हो चुका है? सप्लाई कैसे होती थी, कैसे कांटेक्ट करते थे आप लोगों से सप्लाई करने के लिए?
कांटेक्ट मैं ही कांटेक्ट होते थे पहले से।
अच्छा,
जी जी मैं एन जी ओ चलाता हूँ, आज भी अभी भी एन जी ओ चलाता हूँ।
ना सिर्फ तुम एन जी ओ चलाते थे, आज ही चलाते थे, फिर एन जी ओ के आड़ में तुम इतना बड़ा गोरा धंधा नोट बना तो
नहीं, मेरा नहीं है, दीपाली से मेरी फ्रेंडशिप है, ये एन जी ओ चलाती थी, मेरी एन जी ओ की तरफ से फ्रेंडशिप हो गई थी, मेरा इसमें कोई रोल नहीं है। ये जो है दीपाली मतलब सप्लाई करती थी और क्या करती है यही करती थी, और ये जो बड़े से वो है यही इनका ही कारखाना है, इन, इनके हाथ से पकड़ा गया है।
कितने लाख अब तक बना चुके हैं सर?
कितने सिक्के कहाँ कहाँ सप्लाई करते थे? मुझे मालूम नहीं है, दीपाली को मालूम है।
तुम भी उसमें थे,
मैं उसमें बैठा हुआ था बैठा हुआ था लेकिन उसमें मेरा कोई रोल नहीं है।
सप्लाई करने आए थे तुम तो।
नहीं, मैं सप्लाई करने नहीं जा रहा था, मैं सीकर जा रहा था।
कितने दिनों से कर रहे हो, कब से, कितने से कर रहे हो?
मैं मुझे नहीं मालूम, दीपाली से मेरे दो दो ढाई साल से संबंध है, वो दीपाली को मालूम है कितने दिनों से कर रही है।
तो दीपाली दो ढाई साल से कर रही थी काम,
ऑलमोस्ट इतने दो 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 साल से कर रही थी वो।
अब तक।
हमारी क्राइम ब्रांच की टीम ने नकली सिक्के बनाने वाले गैंग को पकड़ा है। उनसे एक इनोवा गाड़ी में चार लोग आ रहे थे, जिनसे ढाई लाख के नकली सिक्के, पाँच रुपए के सिक्के थे, वो बरामद किए गए हैं कल। फर्दर पूछताछ में उन्होंने और नकली सिक्के सप्लाई करने के बारे में बात की थी, तो ढाई लाख के सिक्के आज और बरामद किए गए हैं नकली सिक्के। इसके अलावा जहां ये मिंट करते थे वो डाई भी बहादुरगढ़ से हमें मिल चुकी है। हालांकि अभी वो टीम पहुंची नहीं है कि क्या क्या चीज़ मिली है, वो डिटेल अभी हम बता पाएंगे जब वो टीम पहुंचेगी। बट वहाँ से ये जो फ़ोन पे बात हुई है उस पर एक कंफर्मेशन है कि वहाँ कुछ मशीनें मिली हैं जिस पे ये नकली सिक्के बनाने का काम करते थे।
चार लोग जो पकड़े गए हैं उसमें एक लड़की और तीन लड़के हैं। लड़की जो थी है जो मार्केटिंग का काम करती थी, जो पैसे जो ये बनाते थे उसको सप्लाई करने का, आगे कहाँ पे देना है वो काम करती थी। इनका जो मेन लीडर है वो सुभाष उर्फ राहुल है, जो कि दिल्ली का रहने वाला है। एक तो जो लड़की दीपाली है वो एक एन जी ओ चलाती थी और जो सामने बात आई है वो लोगों को धोखा देने के लिए भी चलाया जा रहा था ताकि लोगों को शक ना हो। और एक जो नासिर अली नाम का आदमी है वो भी एक एन जी ओ चला रहा था यू पी।